चुनाव आयोग ने जब पश्चिम मंगाल में आठ च्वरण में विधानसभा चुनाव कराने का फैसला किया था तब भी सवार उठे थे और अब जब चुनाव में महामारी के नेमों की धजिया उणी तब भी आयोग पर उंगली उठाई जा रही है लेकिन आयोग ने किसी की न सुनी इसलिए जब मदरास हाई कोर्ट ने फटकार लगाई तो चुनाव आयोग लाइन पर आ गया और उसने मतगणना को लेकर बड़ा फैसला लिया है महामारी देश पे पूरी तरह से अपने पैर पसार चुकी है इसे रोकरे के लिए सरकार लगातार वादे तो कर रही है लेकिन कोई ठोस कदम नहीं उठा रही है या तकि चुनाव में भी जोर शोर से परचार किया जा रहा है इस पे नियमों की धजिया उड़ाई जा रही है इस और तो ना सरकार का ध्यान हो ना ही चुनावायोग का इसलिए मदरा साइकोटे उसे कड़ी फटकार लगाई साथी महामारी के प्रसार के लिए उसकी धिलाई को जिम्मेदार बताया इस फटकार के बाद चुनावायोग जाग उठा जीत के जश्ट पर रोक लगा दी है पांच राज्यों में होए विधासबा चुनाव के नतीजे दो मई को घोशित किये जाएंगे ऐसे में चुनावायोग ने नतीजों के बाद किसी तरह के विजह जनूस या जश्ट पर पूरी तरह से बेल लगाया है नतीजों के बाद को अभी प्रतियाशी सिर्फ दो लोगों के साथ ही अपनी जीत का सार्टिफिकेट लेने जा सकता है दरसल चुनावायोग ने फैसला तम लिया है जब चुनावी रेलियों में उबडी भीड पर लगातार सवाल खड़े किये जा रहा है बंगाल में साथवे चरण के बंदाद से पहले चुनावायोग ने बड़ी रेलिया रोट शो अपद यात्रा पर रोक लगा दी थी राट्रेतिक दलों से वर्चुल सभाय करने के अपील की थी बावजुद इसके नियमों की धज्जिया उड़ाई जा रही थी इसलेके बदरास हाइकोर्ट डे चुरावायोग को फटकार लगाई थी हाइकोर्ट डे काहता कि दूसरी लहर के लिए पूरी तरह से चुरावायोग जिबेदार है आयोग ने किसी भी तरह के चुरावी सभाप पर रोक रही लगाई जिसमें बड़ी सक्यावे लोग एक जगा एक खटा होते रहे इसी फटकार के बाद अब चुरावायो ग्रेद दो भई को घुशित होरे वाले चुरावी रतीजों के जीत के जश्ट पर रुक लगा दी है लेकिन इस फैसले का अब क्या फायदा जो रुकसान होना था वो तो हो चुका डीवी लाइब की रिपोर्ट